नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका इस यूट्यूब क्लास में, ऑनलाइन क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने पिछली क्लास में पढ़ा था इतिहास सॉरी सामाजिक अध्ययन के बारे में। सामाजिक अध्ययन के बारे में हमने कुछ पढ़ा था और उसमें हमने भारत के अंदर कुछ चीज़ें पढ़ी थी, जैसे कि एक तो नक्शों, नक्शे में दिशाओं का ज्ञान पढ़ा था। इसके अलावा हमने पढ़ा था नदी, जो नर्मदा नदी है उसके बारे में पढ़ा था, यानी नर्मदा नदी कहाँ है और उसका जो है वहाँ मुख्य बात क्या थी नर्मदा नदी के आज के हमारे पाठ के संदर्भ में। तो उसके बाद में हमने ये पढ़ा था कि कैसे हमने थोड़ा सा नक्शा बना लेता हूँ, उसके बाद बेटा साइड में हो जाए, साइड में, साइड में। हाँ, तो उसके बाद में देखिए क्लास शुरू करेंगे और हमने यहाँ पढ़ा था नर्मदा नदी विंध्याचल पर्वत है और ये विंध्याचल पर्वत जो है वो क्या था, विंध्याचल पर्वत उत्तर भारत और दक्षिण भारत को बांटता है। नर्मदा नदी यहाँ से निकलती है जो कि यहाँ अरब सागर में गिरती है। ये चीज़ें कर ली थी और यहाँ बंगाल की खाड़ी है। इसके बाद में हमने जिक्र किया था सिंधु नदी का। सिंधु नदी यहाँ बह रही है और सिंधु नदी की कुछ सहायक नदियाँ हैं जिनमें से एक थी झेलम, दूसरी चिनाब, फिर रावी, फिर ब्यास और फिर सतलुज। तो ये चार नदियाँ जो है वो इस सिंधु नदी की सहायक नदियाँ हैं। सिंधु नदी की सहायक नदियाँ हैं, यानी सिंधु नदी कहाँ किस कहाँ गिरती है, कहाँ जाके समाप्त होती है, तो ये यहाँ अरब सागर में जाके समाप्त होती है, अपना पानी अरब सागर में गिरा देती है। ये बातें हमने पढ़ी थी। इसके बाद में मेन जो बात थी हमारे पाठ के रिगार्ड बात थी, तो वो ये थी कि सिंधु नदी के आसपास जो स्थान है, इन इस नदी और इसकी सहायक नदियों के आसपास जो है वो लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पहले, लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पहले यहाँ आरंभिक नगर विकसित हुए थे। आरंभिक नगरों का विकास जो है वो यहाँ हुआ था। अर्थात जो शुरुआती नगर हैं वो कहाँ पर थे भारत के अंदर, तो वो सिंधु नदी के आसपास वाले इलाके हैं। अब वो कौन से थे, वो उनमें से एक तो आता आपका हड़प्पा, एक आता है मोहनजोदड़ो। ये स्थान ऐसे हैं जो आप जो है उस दूसरी बुक में पढ़ेंगे, ये स्थान सिंधु नदी के किनारे आते हैं, यानी कि ये दोनों ही सभ्यता, ये जो सभ्यता थी वो नगरीय सभ्यता थी। अब देखिए बात करेंगे आगे, यहाँ मेन पॉइंट सिंधु नदी वाला हो गया कि मेन जो हमने पढ़ा था, अब हमारी पुस्तक में दिया कि सैंतालीस सौ वर्ष पहले आरंभिक नगरों का विकास भारत में कहाँ हुआ था, तो वो हुआ था सिंधु नदी के आसपास वाले या सिंधु नदी के सहायक जो नदियाँ हैं उन नदियों के आसपास। तो सहायक नदियाँ क्या होती हैं वो भी हमने पढ़ लिया था। आप फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए नीचे कमेंट में कि सहायक नदी कौन सी होती है। चलिए उसके बाद में एक नदी और है जिसका नाम है गंगा नदी। कौन सी नदी? गंगा। गंगा नदी और इसकी एक सहायक नदी है जो इसके साथ ही लगभग चलती हुई इधर दिल्ली से होती हुई हरियाणा की सीमा, उत्तर प्रदेश के बीच में सीमा बनाती हुई दिल्ली और दिल्ली के बाद में ये इधर आके यूपी के अंदर आके इसमें मिल जाती है, जिसका नाम है यमुना नदी। ठीक है, ये यमुना नदी होगी इसकी गंगा की सहायक नदी। यानी भारत में सबसे बड़ी सहायक नदी जो है ना वो कौन सी है? तो सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना नदी है, जो कि गंगा की एक सहायक नदी है। ठीक है, अब देखिए गंगा जो नदी है इसके आसपास कुछ शहर हैं या इसके आसपास बसने वाले नगर जो है वो आरंभिक नगर कब विकसित हुए या उनका विकास कब हुआ? तो लगभग 2500 वर्ष पहले। गंगा नदी के आसपास के क्षेत्र जो है, यहाँ पर कुछ नगर हैं, उन नगरों का विकास जो है कब हुआ? आज से लगभग 2500 वर्ष पहले। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि वर्तमान में कौन-कौन से नगर हैं जो गंगा नदी के आसपास हैं, प्रमुख नगर गंगा नदी, तो गंगा नदी के ऊपर जो है एक तो हरिद्वार है, हरिद्वार के अलावा ऋषिकेश है, वो भी उत्तराखंड में, हरिद्वार और ऋषिकेश जो है वो पास-पास में है, ये दोनों इसके ऊपर है। ठीक है, इसके अलावा जो है इलाहाबाद है, इसके अलावा जो है वो कानपुर, उत्तर प्रदेश का बड़ा शहर है कानपुर, जो कि सफाई के मामले में बहुत ही गंदगी वहाँ पर पाई गई थी, ऐसा जो है विश्व रिपोर्ट में ऐसा हुआ था, सबसे गंदे शहरों में शामिल था ये कानपुर। एक आपकी नॉलेज के लिए एक बात और बता देता हूँ कि पहले जो है उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले सूरत जो है, कहाँ है सूरत? गुजरात में। गुजरात का सूरत भी बहुत ही गंदा शहर था, बहुत गंदगी थी। और यहाँ जो है, यहाँ लगभग उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में प्लेग बीमारी फैली थी और उसके बाद में इस शहर के लोगों ने बड़ी सीख ली और ये शहर जो आज के समय में सबसे खूबसूरत शहरों में आता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। गंगा नदी के आसपास जो शहर विकसित हुए थे, नगरीय इलाके नगर जो विकसित हुए थे वो कब हुए थे? लगभग 2500 वर्ष पहले। सिंधु नदी के आसपास जो हुए थे वो लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पहले विकसित हुए थे। इसके बाद में एक नदी है सोन नदी, गंगा की सहायक नदी है। ये नदी कौन सी है? सोन नदी। ये जो सोन नदी है गंगा की सहायक नदी है और इस सोन नदी के आसपास का जो स्थान है या आसपास प्राचीन समय में जो हुआ करता था उस साम्राज्य का नाम था मगध। इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण है मगध साम्राज्य। मगध साम्राज्य जिसकी एक प्रसिद्ध राजधानी हुआ, हुआ करती थी, उस राजधानी का नाम क्या था? पाटलिपुत्र। मगध की प्राचीन राजधानी, प्राचीन मगध साम्राज्य की राजधानी जो सबसे महत्वपूर्ण थी या प्रसिद्ध थी, उसका नाम क्या था? पाटलिपुत्र।
पाटलिपुत्र को आजकल किस नाम से जाना जाता है? पाटलिपुत्र को आजकल किस नाम से जाना जाता है? तो पाटलिपुत्र को आजकल पटना के नाम से जाना जाता है, यानी बिहार की राजधानी पटना, वही पटना जो प्राचीन काल में मगध साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी, आजकल बिहार की राजधानी है, जिसे प्राचीन समय में पाटलिपुत्र कहा जाता था, आजकल पटना कहा जाता है। <clears throat> तो देखिए, दूसरी बात आगे आती है कि पहले लोग यात्राएँ करते थे। भाई आजकल तो हमें जहाँ मर्जी कह दिया जाए हम चले जाते हैं बहुत ही कम समय में, क्योंकि यातायात के साधन बहुत हैं। लेकिन प्राचीन समय में भी लोग यात्राएँ करते थे। हम यात्राएँ किस लिए करते हैं? हम यात्राएँ करते हैं या तो हम आजीविका के लिए करते हैं, या कहीं घूमने फिरने मनोरंजन आदि के लिए जाते हैं वहाँ यात्रा करते हैं, या फिर किसी अन्य कारण से हो सकता है यात्रा करते हैं। तो ऐसे ही प्राचीन समय में भी लोग एक स्थान से दूसरे स्थान यात्रा करते थे। अब वो स्थान ये नहीं कि यहाँ से यात्रा यहाँ तक कर ली, बल्कि विदेशों से बहुत दूर दूर से लोग लोग जो है वो यात्रा करते थे। और जो मध्य एशिया है, मध्य एशिया से मध्य एशिया से भारत में भी बहुत सारे लोग यात्री आए हैं। और वो यात्री जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे। वो क्यों जाते थे? क्योंकि उनमें कुछ एक जो लोग हैं वो जाते थे व्यापार की दृष्टि से, कुछ जो है वो धर्मगुरु थे, अपने धर्म के प्रचार प्रसार के लिए भी जाते थे, कुछ लोग जो है वो इतिहास लिखने के लिए या दूसरी जगहों के समानता जो है वो तुलना करने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी वो यात्रा करते थे। आजकल भी यात्रा करते हैं और बिना उद्देश्य के तो कोई काम होता ही नहीं है, तो हम यात्रा करते हैं वो भी किसी उद्देश्य से करते हैं। और प्राचीन समय में भी यात्रा होती थी वो किसी उद्देश्य से होती थी। वो उनके कौन कौन से उद्देश्य थे? एक तो व्यापार करना हो गया, दूसरा जो है अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए, ठीक है, ये जो है प्रमुख थे। अब बात करते हैं हमारे देश का नाम। ये तो वर्तमान में हमारे देश की भौगोलिक स्थिति, हमने देश के हमारे पड़ोसी देश है उनके बारे में पढ़ लिया था। वर्तमान में देश की भौगोलिक स्थिति जो है आपके सामने नक्शे में बनी हुई है। इसके बाद में देश का नाम जो है वो क्या है, देश का नाम जो है वो कैसे पड़ा। अब देखिए ये सिंधु नदी इसमें बड़ी महत्वपूर्ण है, ये सिंधु नदी है। अब जो यहां से लोग मध्य एशिया से, खास करके ईरान से जो लोग आते थे, वो इस सिंधु नदी को क्या कहते थे? इंडस। इंडस। अब जो सिंधु नदी के आसपास का क्षेत्र था उसे इंडस या हिंदस ये कहा जाने लगा, इंडस या हिंदस कहा जाने लगा, जो बाद में क्या बना? हिंदू, और हिंदू से हिंदुस्तान, ठीक है। और इसी से इंडस से क्या बना था, इसी इंडस से हमारा नाम पड़ा इंडिया, जिसे कि अंग्रेज जो है वो भारत को इंडिया कह के पुकारते थे। और इस प्रकार जो है भारत, इंडिया जो शब्द है वो इंडस शब्द से निकला है। बस मेन चीज़ आपने ये ध्यान रखनी है कि जो इंडिया शब्द है उस शब्द का निर्माण किससे हुआ है, तो यूनानी भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का? यूनानी भाषा का शब्द है इंडस, और इंडस से बना है इंडिया।
तो इसके बारे में अगला जो पॉइंट है, छोटा सा पॉइंट और है, उसके बाद में वीडियो समाप्त करेंगे, वो ये है कि हम अतीत के बारे में देखिए, ये सारी चीज़ें, ये जैसे यहाँ भी आरंभिक नगरों का विकास यहाँ हुआ, इसके किनारे का विकास कब हुआ, ये सारी चीज़ें हमने जानी, वो किस चीज़ से जानी है, यानी ये सारा अतीत कहलाता है। और इस अतीत को जानने का साधन क्या है या कौन-कौन से साधन हैं ऐसे जिनसे हम जो है अतीत को जान सकते हैं। तो अतीत को जानने में सबसे महत्वपूर्ण जो सोर्सेज हैं उनके ऊपर बात करेंगे अगली क्लास में, लेकिन उनसे पहले एक छोटा सा डिस्कशन करेंगे। उनमें एक था पांडुलिपि। तो ये पांडुलिपि क्या होती है? ये पांडुलिपि क्या होती है? पांडुलिपि जो ऐसा जो है एक पुस्तक, अब तो हमारे पास कागज़ की उपलब्धता है, लेकिन पहले पुराने समय में जब कागज़ नहीं हुआ करता था तब क्या था, एक भुर्ज नामक वृक्ष होता है, भुर्ज वृक्ष है, और उस वृक्ष की छाल जो होती है, उस वृक्ष की जो छाल होती है उस, उसमें जैसे हमारे कागज़ होते हैं ना, इस तरह की परतें जो है उसमें से निकलती रहती थी। उन भुर्ज वृक्ष के छाल से जो है वो छाल के ऊपर कुछ लिखा जाता था, उसको हम कहते थे पांडुलिपि। क्या कहते हैं? पांडुलिपि कहते हैं। यानी जो हाथ से लिखी गई, भुर्ज वृक्ष के छाल पर जो है हस्त हाथ से लिखा गया, हाथ से लिखी गई सामग्री जो है वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है पांडुलिपि। और पांडुलिपि के लिए अंग्रेजी में शब्द प्रयोग करते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट। मैन्यूस्क्रिप्ट, पांडुलिपि को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? मैन्यूस्क्रिप्ट कहते हैं। और मेन्यू जो है ना, मेन्यू शब्द जो है वो लैटिन भाषा का है। लैटिन भाषा जैसे हिंदी के लिए प्राचीन भाषा संस्कृत है ना, वैसे ही अंग्रेजी की प्राचीन भाषा जो है वो लैटिन है। और इस लैटिन में, लैटिन में एक शब्द है मेन्यू, उस मेन्यू से बना मैन्यूस्क्रिप्ट। यानी मेन्यू शब्द का अर्थ होता है हाथ। मेन्यू का क्या होता है? हाथ। और मैन्यूस्क्रिप्ट जो हाथ से लिखी हुई कोई चीज़ है वो क्या कहलाती है? मैन्यूस्क्रिप्ट कहलाती है। यानी कि पांडुलिपि को हम मैन्यूस्क्रिप्ट भी कहते हैं। तो इन पांडुलिपियों के माध्यम से भी हम जान सकते हैं हमारे अतीत के बारे में। ये पुराने ऋषि मुनि या फिर जो यात्री वगैरह आते थे वो अपन जब यात्रा करते थे, यात्रा करने के बाद वो अपनी पुस्तकें वगैरह लिखते थे या पांडुलिपियाँ लिखते थे, और वो पांडुलिपियाँ आज भी हमारे देश के अपितु दूसरे देशों में भी संग्रहालयों में वो सुरक्षित हैं। उनको जो हमारे विद्वानों ने पढ़ा है उनके माध्यम से, उनके कारण जो हमने जाना है कि इतिहास में हमने क्या इतिहास जो है वो उसमें क्या क्या हुआ था, हमारे पूर्वज जो वो क्या क्या करते थे, कैसे क्या रहन सहन था उनका, कैसे खाना पीना था, वो सारी बातें एक तो पांडुलिपि हैं, दूसरे जो है वो प्राचीन धार्मिक पुस्तकें हैं और भी बहुत सारे साधन हैं, उनका अगली वीडियो में जिक्र करेंगे। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अगर कहीं दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। और दूसरी बात, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस तरह इस कोने के ऊपर जो है वो एक जो अगर आप हमारी वेबसाइट पर देख रहे हैं तो कोने के ऊपर एक गोल चक्कर सा बना हुआ है, लोगो हुआ है, उस लोगो के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो सामने सब्सक्राइब का बटन आएगा, वो दबा दीजिए। और यूट्यूब चैनल पर है तो आप दबा दीजिए यूट्यूब पे सब्सक्राइब के बटन को, और उसके बाद में घंटे का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि सबसे पहले वीडियो उसी के माध्यम से आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।